आर्थिक मंदी को लेकर एक बार फिर से मुखेमंद्री अशोग घ्यलोत निसाधा NDA सरकार पर निशाना उन्होंने ट्वीट कर लिखा आर्थिक मोर्चे पर जो कुछ भी हम सुनते हैं वह मंदी की खबर है 2019 के अक्टूबर दिसंबर की अवधी में राष्ट्र की तिमाही आर्थिक वरदी लगभग 7 साल की निचले स्तर पर आ गई है कोई विकास नहीं कोई नौकरी नहीं कोई निवेश नहीं बढ़ती मुद्रा स्पीती फिर भी NDA सरकार की ओर से अर्थ ववस्ता में सुधार के ल आर्थिक मंदी को लेकर मुखे मंत्री अशो घ्यलोत ने एक बार फिर से NDA सरकार पर निचाना साधा है ट्विटर के जरिये ये निशाना साधा गया है कहा कोई विकास नहीं कोई नौकरी नहीं कोई निवेश नहीं फिर भी NDA सरकार की ओर से अर्थ ववस्ता में सुधार के लिए कोई आगरे है नहीं आर्थिक मोर्चे पर जो कुछ भी हम सुनते हैं वह मंदी की खबर है